Hello friends, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. So आज की वीडियो में हम जानेंगे तत्काल टिकट बुक करते समय कौन सा पेमेंट ऑप्शन सबसे अच्छा होता है। इसके बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें डिटेल्स में समझाया हमने, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो do like share and subscribe nexgen IRCTC YouTube channel. Let's start the video. अगर अचानक कहीं घूमने का प्लान बन जाए तो पहले दिक्कत आती है ट्रेन के टिकट की। हर चीज़ का इंतज़ाम तो हो जाता है, लेकिन ट्रेन की टिकट अचानक नहीं मिल पाती है। ऐसी स्थिति में सिर्फ एक सहारा होता है तत्काल टिकट। लेकिन तत्काल टिकट बुक होने में भी इतना समय लग जाता है कि कई बार भुगतान करते करते सारी सीटें ही भर जाती है और टिकट वेटिंग में आ जाती है। फिर क्या, फिर घूमने का प्लान कैंसिल, सारी प्लानिंग पानी में। लेकिन अब रेलवे ने आपकी इस दिक्कत का समाधान ढूंढ निकाला है। अब टिकट आसानी से और जल्दी बुक हो सकेगी। इसके लिए रेलवे ने IRCTC के ज़रिए ई वॉलेट की सुविधा शुरू करने की योजना बनाई है। यानी अब भुगतान में आपका अधिक समय नहीं लगेगा। लेकिन ये देखना दिलचस्प होगा कि ये नई सेवा कारगर हो पाती है या नहीं। Users IRCTC rail connect app का इस्तेमाल करते हुए तत्काल टिकट बुक कर सकेंगे। ई वॉलेट के जरिए भुगतान जल्दी हो जाता है। इस सेवा से तत्काल टिकट सामान्य की तुलना में जल्दी बुक की जा सकेगी। यानी अब तत्काल टिकट बुक कराने में कंपटीशन और भी अधिक बढ़ जाएगा। पहले ही तत्काल टिकट चंद मिनटों में ख़त्म हो जाती थी, अब चंद मिनट भी नहीं लगेंगे। रेलवे की इस नई सेवा से लोगों को फ़ायदा तो होगा, लेकिन रेलवे को अपने इस नए प्लेटफॉर्म को काफ़ी मजबूत बनाना होगा। भारत में रेल यात्रा करने वालों की संख्या बहुत अधिक है। तत्काल की टिकट भी चंद मिनटों में ख़त्म हो जाती है और देखते ही देखते वेटिंग हो जाती है। ऐसे में अगर ये नया प्लेटफॉर्म मजबूत नहीं हुआ तो रेलवे की ये नई सेवा लोगों के किसी काम की नहीं रहेगी। IRCTC ने ट्विटर पर अपने लेटेस्ट अपडेट में कहा है कि वह पेटीएम और मोबीक्विक जैसी सेवा शुरू करने वाला है। यह IRCTC को ये समझना होगा कि पेटीएम और मोबीक्विक अगर एक दिन के लिए भी बंद हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर IRCTC के वॉलेट में कोई दिक्कत आई तो ग्राहकों को काफ़ी दिक्कत हो सकती है। IRCTC ने कहा है कि अगर ट्रेन कैंसिल हो जाती है तो उसका रिफंड सीधे ग्राहक के उस खाते में चला जाएगा जिससे उसने ऐप के ज़रिए भुगतान किया था। साथ ही पीएनआर भी अपने आप कैंसिल हो जाएगा। जो लोग कैश से भी भुगतान करना पसंद करते हैं उनके लिए कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी है। आपको बता दें, रेल कनेक्ट ऐप में लॉगिन करके टिकट तो बुक की जा सकती है, साथ ही कैंसिल करने की सुविधा भी ऐप में ही मिलती है। ऐप रेल यात्रियों को आने वाली यात्राओं का नोटिफिकेशन भी भेजता है। अगर आप नए यूज़र हैं तो आप सीधे ऐप में ही खुद को रजिस्टर भी कर सकते हैं। IRCTC ने कहा है कि वो अपने यूज़र्स को रेल कनेक्ट ऐप के ज़रिए ही कैब सुविधा भी मुहैया कराएगा। इसके लिए IRCTC ने ओला के साथ टाई अप भी किया है। साथ ही फूड ऑफ ट्रैक ऐप भी लॉन्च करने की घोषणा IRCTC ने की है। खाना ऑर्डर करने के लिए आपको ऐप में अपना पीएनआर डालकर कंफर्म करना होगा। इस ऐप के ज़रिए ग्राहक अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट से खाना ऑर्डर कर सकेंगे। यहाँ आपको बताते चले कि अगर किसी ग्राहक का पीएनआर किसी भी कारण से कैंसिल हो जाता है। भले ही ट्रेन कैंसिल होने की वजह से या फिर ग्राहक खुद कैंसिल कराए तो उसका खाने का ऑर्डर भी कैंसिल हो जाएगा। रेलवे अब डिजिटल होने की तैयारी करता हुआ नज़र आ रहा है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी रेलवे से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.